हलो फ्रेंड्स वल्कम टू आएक्जाम भी आएम सुशील टगडे एक्स मैनेजर रिजर बैंक आफ इंडिया और ये टॉपिक ऐसा है जिस पे सबसे ज़्यादा क्वेरीज आई है सर मेरा नमबर इतना है सर मेरा ये iet इतना है मेरा ये है मेरा वो है तो उसके बारे में यहाँ पर में Clarity दूगा लेकिन finally क्या है ना देखो 아ih का सिर्फ इतना नहीं होता है कि यह number टेस्ट कर लिया हो गया AI में काफी सारे complications होते है retina test है आपको पता है कुछ liquid डालके उसको expand करके उसका भी test होता है तो ये बहुत सारी case है और यहाँ पर ना पतलब किसी का selection हो जाने के बाद medical में rejection होने का chance मुझे लगता है 1000-1 है तो 1000-1 क्या है selection हो जाने के बाद अगर आज अपसे देखेंगे तो कम से कम मुझे लगता है 10 लाख में 1 लाख chance होगा क्योंकि अभी आपको prelims देना है prelims clear करना है फिर mains देना है mains clear करना है फिर interview देना है उसके बाद या आएगा लेकिन स्टिल सबको डर लगता ही है कि यार मैं अगर इतना महिनत करो और वहाँ पे करने के बाद अगर मेरा selection नहीं हो पाता है तो बहुत मैं ने वही कहा कि आप से 10 लाख में एक case होता है और selection हो जाने के बद हजार में एक ऐसा case हो रहा है तो आप इसकी चिंता बिलकुल मत कीजिए वैसे अगर देखा जाये ना तो मैं आपको बताओ एक case क्या होता है कि every year 100 लोग ऐसे कि जो exam देनी बाते है तो आपने कभी सोचा ऐसे मैं पिछले 10 साल से देख रहा हूँ तो life में uncertainty बहुत है लेकिन इसका ज़्यादा आपको tension नहीं लेना है चलो मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ कि क्या क्या test करने वाले है यह सारी authentic information है जो select हुए student हो सबको email गया है मेरे को 10-15 लोगों ने बेज़ा है और यह every year यही होता है थोड़ा एक दो test आके पीछे यहाँ पर हो जाते है तो चलो यहाँ पर video start करते है लेकिन start करने से पहले कि वो जो level है जहाँ तक आप जाएंगे उसके पहले आपको prelims निकलना है तो सबसे पहले ही यहाँ से start करो phase 1 का test है वो देना है उसके लिए हमारा यह GA के अलग-अलग modules यह है अलग-अलग formats है Bpedia के daily है weekly है monthly है कुछ लोगों को लगता है कि सर आप यह क्या बोलते है आप कुछ interesting चीज़े बताइए RVA grid view officer का घर कैसे होता है वो भी मैं लेकर आऊंगा लेकिन ना वो सारी चीज़ें सिर्फ आपका dopamine बढ़ाती है सबसे boring चीज़ है exam को prepare करना तो वो देखिए तो चलो आप यह आते है जो आप सुनना चाते है मैं आपको दिखा देता है चली यह है यह सारी test है और यही test यहाँ पे होने वाली है physical examination आपको पता है आपका height है weight है वो basic चीज़े चेक हो जाती है CBC यह आपको पता है complete blood count है यहाँ पे दिया हुआ है मैंने वो पढ़ लीजिए ESR जो होता है अभी इसका pronunciation मुझे पता नहीं क्या है आप यह देख लीजिए rate है FSB है PPBS है and SGPT है तो यहाँ पर क्या यह fasting है ठीक है post meal test होता है यहाँ पर fasting वाला and post prandial blood sugar test आपको पता है यानि कि sugar level देखी जाती है जब आप fasting पे होते है उसके बाद खाना के बाद उसके बाद फिर से बलाते है वो test हो जाता है तीक है उसके बाद S creatinine type का test होता है यहाँ पर आप देख लीजिए यह mostly kidney के लिए होता है kidney के लिए होता है blood that comes from your muscles यहाँ पर urine के लिए तो यहाँ पर kidney कैसी function होती उसके लिए होता है बाकी urine test है UPTA girls के लिए होगा married females के लिए urine pregnancy test होता है मुझे पता नहीं हमारे time pace है मतलब जो list आया था उसमें यह नहीं था अभी recently add किया है x-ray है ECG है eye testing है यहाँ पर यहाँ पर क्या है आपको पता है बहुत बार यहाँ पर चेक किया जाता है medical होता है और उसको पता है सबको अपनी duty है job है वो प्यारा होता है इसलिए उनको 1% भी doubt आ गया तो वो बोलते है कि आप higher test करा लिजी in any abnormality detected in physical examination यानि कि उनको कुछ लगता है थोड़ा भी डाउट आता है और दूरिंग इंवेस्टिकेशन बैंक से मेडिकल ओफिसर और कंसल्टन्ट में फर्दर इंवेस्टिकेट और केस टू केस बेसिस यानि कि किसी का नंबर आठ है तो हम डिरेकली नहीं कह सकते कि आपको फर्दर इं यह multiple factors होते है लेकिन मैंने आपको कहा अभी 10 लाक में एक केस ऐसा आएगा कि सेलेक्शन नहीं होगा इस लेवल से मतलब फर्म भरने के पहले के लेवल से अधरवाइस हजार में केस आएगा उसको आपका टेंशन बिलकुल नहीं लेना है क्योंकि यह जितने सारे लोग possibility जो है वो बहुत rare possibility है लेकिन human being जो है अगर आपनी evolutions पढ़ाई किया होगा तो हम inherently हम pessimistic है हमें डर लगता है ऐसा हो जाएक तो ऐसा होगा तो यह आप सब लोग इसलिए देख रहे है क्योंकि सब लोगों को डर रहता है कि यार मैं अपलाय करूंगा और मेरा selection हो जाने के बाद rejection हो गया तो क्या होगा लेकिन आपको इसको टेंशन मत लेना नहीं लेना है आपको यह सारी टेस्ट है नॉर्मल टेस्ट है अगर आपको लगता है तो आप यह सारी टेस्ट का लीजे पहले government hospital में जाईए बड़े aims में जाईए वहाँ पी दिखाईए उनको बोलिए क किसर यूपीसी लेवल पे या बड़े लेवल पे और कोई अगर डॉक्टर है जो पैनल पे था आर्बिया के पैनल पे था या लाइसी के एजबिया के पैनल पे या यूपीसी स्टेट PCS के पैनल पे तो आपको पता पाए कि यह सीरियस condition नहीं है लेकिन still क्या होता है वो अ उनको further investigation करने को बोला है लेकिन ये मुझे नहीं लगता कि इस लेवल पे आएगा कि आपका reject ही हो जाएगा जो पहले से ही किसी government job में काम कर रहे है उनको तो बिलकुल भी चिंता करनी की ज़रूत नहीं क्योंकि already अगर आप bank में काम कर रहे है तो already you are fit तो यहाँ पे अगर क नहीं है एक पैर नहीं है तो भी वो काम कर सकते तो आपका चोटे मुटे लेवल पे tension लेने की जरूत नहीं है ये वीडियो बनाने का purpose ये है कि आप without tension यहाँ पर phase 1, phase 2 की तयारिया कीजिए अगर आपको phase 2 की तयारी करनी है तो आप यहाँ पे call करके पूचिए किस तरीके स हम आपकी descriptive answer writing ये practice कराते हैं ये सारा आपको पता चलेगा लेकिन ये सारा पढ़ाई के बारे में देखना ये interesting बिल्कुल नहीं लगए अगर मैं कल एक वीडियो बनाओ यार जिसमें कुछ question explain करू तो यार उसमें किसी interest नहीं है IS officer का घर कैसा है देखो इसका kitchen कैसा है देखो इसके कितने लोग उस पे काम करने लगते है कैसा office है ये कैसा है वो कैसा है क्या-क्या facilities मिलती है IS officer दिखते कैसा है तो ये सारी है ये मतलब human being को ये जानना मतलब curiosity होती ही होती लेकिन उससे कुछ मिलेगा ने ठीक है ये है मैं इतने वीडियो में दिखा चुका हूँ लेकिन आप मुझे बता कितने लोगों ने ये question answer पड़ा है ऐसे मैंने कम से कम 40 question बनाए आपको sample के लिए दिखाया है कितने लोगों ने पड़ा है कितने लोगों ने previous रिक है questions all कि मुझे पता है 1000 में एक करता है और फिर वही लोग होते जो select होते हैं और बाकी लोग सारे वीडियो देखते रहते हैं मुझे पता है किस टाइब के वीडियो चलते हैं और फिर आपको दो रोग मिक्स करना पड़ता है पढ़ाई की वीडियो भी डाला है लेकिन कितने लोगों ने देखा अगर आप चाहो तो मैं ऐसा भी वीडियो डाल सकते जिसमें 5 लाग व्यों आएंगे देखो IS Officer का घर किस तरीके से क्या क्या मिलता है वो देखने से कुछ परग नहीं पड़ेगा आपको पढ़ाई करनी पड़ेगी यह जैन्यून टॉपिक था इस पे काफी सारी queries आई थी लेकिन मुझे अभी लगता है इतना सारा देखने के बाद आपको डाउट नहीं आना चाहिए यह सारा पढ़ाई आपकी करनी पड़ेगी लेकिन मुझे पताए पढ़ाई करना बोरिंग काम है बाकी वीडियो देखना रिल्स देखना इंटरस्टिंग काम है अर भी अगर आपको लाइफ में आखे कुछ करना है तो पहले थोड़ा सा बोरिंग काम करना पड़ आपको मेरा टेलिग्राम चनल दुरूँ उसके बारे में अपटेट देता रहूँगा अभी मेडिकल टेस्ट के उपर में कोई वीडियो यहाँ पे नहीं बनाऊँगा मेरा जो टेलिग्राम चनल है और फेस वन प्रीविए सेर क्वोस्टिन की जो लिंक है मैं वहाँ पे दिस्किप्शन में दे देता हूँ वहाँ पे आपको लगता है तो सौल कीजिए अगर वाइज आपको कुछ पढ़ाई के बारे में कुछ इंट्रेस्टिंग वीडियो चाहिए तो कमेंट सेक्शन में बताएए मैं वो करने का ट्राइक करना हूँ thank you all the best for your studies and upcoming examinations